नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल ए बी क्लासेस में आपका स्वागत है। आज का सब्जेक्ट है engineeringmechanics, जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूं mass and weight में क्या अंतर होता है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं। यदि आप इसको समझना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखें, जो भी मैं समझा रहा हूं उसको ध्यान से सुनें और वीडियो अंत में लाइक जरूर करें। अब चलते हैं आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो सामने जैसा कि आप देख सकते हैं एक डेफिनेशन दोनों की, इसकी मास और वेट की लिखी हुई है जो आपको दिख रही होगी। इसमें सबसे पहले हम समझाने की कोशिश करेंगे मास की डेफिनेशन को विथ एग्जांपल। तो जैसे कि यहाँ पर लिखी हुई, सबसे पहले मैं इसी को बता देता हूं। यहाँ पर लिखा क्वांटिटी ऑफ मैटर, मतलब किसी पदार्थ की मात्रा ही क्या कहलाती है, मास कहलाती है। लेकिन किसी पदार्थ की मात्रा मास तो कहलाती है, लेकिन पता कैसे चलता है कि किसी पदार्थ का मास कितना है? तो वह किसी दूसरी बॉडी के द्वारा तय होता है कि किसी पदार्थ का मास कितना है। तो यही समझने के लिए मैं एग्जांपल बता रहा हूं, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि दूसरी बॉडी का मैटर क्या है यहाँ पर। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या समझा रहे हैं, मास। ध्यान से समझे, थोड़ा सा कोशिश करें। यहाँ पर मैं, मैंने यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया है। एक हमने यहाँ पर क्या एक डब्बा ले लिया, ध्यान रखना ये कोई कंटेनर बना दिया है जो आपको दिख रहा होगा, इस तरह का एक कंटेनर बना दिया। और जिसको मैंने, जिसका मुझे पहले से ही पता क्या है, पहले से ही पता है इसकी क्षमता कितनी है, फाइव के जी की है। मतलब इसके अंदर अगर हम कोई पदार्थ भरते हैं तो, तो वह, वह इसकी क्षमता कितनी है, मतलब इसकी क्वांटिटी कितनी होगी, फाइव के जी। मतलब हमें कंटेनर का पहले से ही डिसाइड है कि इसके अंदर कोई भी पदार्थ आएगा वो कितना आएगा, फाइव के जी आएगा। अब हमने क्या किया, कोई भी पदार्थ लिया, इसके अंदर भर दिया, इसके अंदर भर दिया। तो अब हमें क्या पता क्या, क्या इसके अंदर जो पदार्थ भरा, भरा उसकी क्वांटिटी कितनी हो गई, फाइव के जी हो गई, क्योंकि हमें पहले से ही कंटेनर का पता है इसके अंदर जितना भी पदार्थ आएगा वह फाइव के जी से ज्यादा नहीं आएगा। मतलब जो पदार्थ हमने इसके अंदर भरा उसका मास डिसाइड हो गया कि कितना हुआ मास, फाइव के जी हुआ, जबकि हमें पहले से पदार्थ की क्वांटिटी पता नहीं थी। मतलब किसने डिसाइड किया, इस बॉडी में कंटेनिंग, मतलब कंटेन होने के बाद, इसमें भरने के बाद हमें पता चल गया कि मास कितना है इसका, फाइव के जी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि मास हमने कैसे डिसाइड किया। इस तरह एक, एक ऐसे ही हम मान लिया मैंने कोई हमारे पास कंटेनर है, अभी कैसा है, खाली है, कैसा है, खाली है। इसकी क्षमता कितनी है, इसकी क्षमता मैंने मान ली कि टेन के जी क्षमता है। कितनी क्षमता है, टेन के जी, ठीक है। अब हमने कोई पदार्थ लिया, इसके अंदर हमने पदार्थ भर दिया, पूरा भर दिया इसको, इसको पूरा भर दिया। तो अब इस पदार्थ का मास कितना हो जाएगा, इस पदार्थ का मास हो जाएगा हमारा टेन के जी।
समझ में क्या आया? समझ में आया कि पदार्थ जो है उसके मास को कौन, किसने डिसाइड किया? यहाँ पर जो लिखा इन द बॉडी, मतलब किसी बॉडी में भरने के बाद। मतलब ये हुआ यहाँ पर कि मास से किसी पदार्थ की क्वांटिटी जो मास कहलाती है वह मास कितना है ये तय कौन करती है? दूसरी बॉडी तय करती है। अब इसमें कैसे तय करती है इसको और अच्छे समझे। वैसे मान लिया मैंने ये कहा अर्थ पे थे, अभी कहाँ थे, अभी कहाँ थे? अर्थ पे थे। मान लिया मैंने कहाँ पहुँच गए? मून पे पहुँच गए। मून पे मतलब चंद्रमा पहुँच गए। अब चंद्रमा पे हम इसी कंटेनर को ले गए। ये कंटेनर कैसा है? खाली है, ठीक है, कैसा है? खाली है। और इसमें खाली है, इसकी क्षमता कितनी है? जैसे हम पहले ही जानते हैं कितनी थी, फाइव के जी है। अब ये खाली है, कहाँ हम चंद्रमा पहुँच गए। अब इसके अंदर हमने फिर से पदार्थ भर दिया, कोई भी पदार्थ भर दिया, तो इसके अंदर उस पदार्थ का मास कितना होगा? अरे मास कितना होगा? फाइव के जी होगा, क्योंकि इसकी हमारे कंटेनर का पहले ही हमें पता है कि इसके अंदर जो भी क्वांटिटी आई वो कितनी आएगी, फाइव के जी आएगी। तो हमने देखा कि अर्थ पे थे तब भी इसमें हमारा मास, इस पदार्थ का मास कितना हुआ, फाइव के जी हुआ। अब हम मून पे पहुँच गए और उसी कंटेनर में हमने फिर से मास भर दिया, कोई पदार्थ भर दिया, तो भी उसका कितना मास हुआ, फाइव के जी। मतलब जगह परिवर्तन होने पर मास की क्वांटिटी में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ। कहीं मतलब कहने का मतलब ये है कि जगह परिवर्तन होने पर, प्लेस में चेंजिंग आने पर मास में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, क्योंकि मास की क्वांटिटी कौन तय करता, अदर दूसरी बॉडी तय करती है, इसलिए मास की क्वांटिटी में कोई परिवर्तन नहीं आता। कोई भी बॉडी हो, जैसे मैंने यहाँ पर एग्जांपल दिया, मून पे क्या स्पेस पे भी पहुँच जाए, कहीं भी पहुँच जाए, मान लिया मैंने स्पेस पे पहुँच गए। अब जी हम टेन के जी का कंटेनर खाली ले गए, ठीक है, ये खाली ले गए टेन के जी कंटेनर, हमने वहाँ पर रख दिया इसको, ठीक है, टेन के जी कंटेनर है वहाँ पर रख दिया, वहाँ पर फिर वहाँ पर खाली कंटेनर था, अब हमने वहाँ पर इसको भर दिया, तो भी हम देखेंगे इसके अंदर कितना आएगी, हमारी कितनी क्वांटिटी आएगी, टेन के जी आएगी, मतलब उस पदार्थ का मास कितना हो जाएगा हमारा, टेन के जी हो जाएगा। तो समझ में आया कि हमारा क्या हुआ, किसी भी प्लेस पे पहुँच जाते हैं हमारे मास में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, क्योंकि मास की क्वांटिटी कौन तय करता है, दूसरी बॉडी तय करती है, इसलिए उस बॉडी की जितनी क्षमता हुई उतना ही मास होगा, कहीं पर भी उस बॉडी को रख दिया जाए, उसमें कोई भी पदार्थ भर दिया जाए। तो आपको एक चीज समझ में आई, पहली चीज याद रखना कि हमारी जो मास की क्वांटिटी है, जो भी किसी पदार्थ की क्वांटिटी वह वह किसी किसी दूसरी बॉडी के द्वारा तय होता है। और तीसरा वर्ड क्या याद रखना है यहाँ पर, दूसरा वर्ड क्या याद रखना है कि प्लेस टू प्लेस चेंज होने पर मास की क्वांटिटी में कोई भी परिवर्तन नहीं आता है या मास में कोई भी परिवर्तन नहीं आता है। इसके अलावा जो याद रखना, मास क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड बताती है, ठीक है, डायरेक्शन नहीं बताती है। इसके अलावा जब हमारे जो मास होता हुआ है हमेशा किसी भी गति को, मोशन को रेजिस्ट करता है, मतलब उसका विरोध करता है। तो इतनी कुछ कुछ बातें आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं वेट की, ठीक है। तो यहाँ पर हम वेट की बात कर रहे हैं, ध्यान से सुने आप। अब एक चीज तो हमें याद रखना कि मास ही वेट नहीं होता। क्या होता, मास ही वेट नहीं होता। कैसे? क्योंकि वेट का हमें फॉर्मूला याद होना चाहिए, मास इनटू क्या होता है, ग्रेविटी। मास इनटू क्या होता है, ग्रेविटी।
मतलब मास ही वेट नहीं होता, मास के साथ साथ उसमें क्या है, ग्रेविटी का मल्टीप्लाई होता है। इसके बाद पता चलता है कि उस पदार्थ का वेट कितना होगा। जैसे कि यहाँ पर हमने कितना लिया था, 5 केजी। मास कितना था इस पदार्थ का, 5 केजी। अगर इसी पदार्थ का 5 केजी मास का हमें वेट निकालना है तो उसका, उसका वेट कितना होगा, मास तो कितना हो गया हमने, जैसे मान लीजिए 5 रख देंगे। अब ग्रेविटी जो भी होगी अकॉर्डिंग टू प्लेस, उस ग्रेविटी का मल्टीप्लाई करने फिर जो भी हमारे पास वैल्यू आएगी। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं हम, अगर हमें इस, इसका वेट निकालना हमें, मान लिया हम कहाँ अर्थ पे, एक एग्जांपल ले लेते हैं, कहाँ है हम, अर्थ पे हैं। अर्थ पे हमें किसका, इसका मास कितना है, 10 केजी। तो जैसे पहले बता दिया कि 10 केजी मास है, लेकिन वेट 10 केजी नहीं है इसका। वेट कैसे निकाला हमने, क्या किया, कैसे निकालेंगे, मास इंटू ग्रेविटी। हम कहाँ है, अर्थ पे है। मास कितना है इसका, 10 केजी रख देंगे, इंटू ग्रेविटी हमारी नॉर्मल कितनी लेते हैं, 9.8। अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो 98 क्या आएगी, न्यूटन। वेट की यूनिट क्या होती है, न्यूटन। ठीक है, तो याद रखें कि हमारा, हमने क्या किया, हमारी ग्रेविटी के अकॉर्डिंग वेट जो होता है उसमें परिवर्तन होता है। ठीक है, फिक्स नहीं होता है। ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं ग्रेविटी में परिवर्तन होता है। हमारी अर्थ पे ग्रेविटी कुछ और होती है, मून पे कुछ और होती है और स्पेस में कुछ और होती है। तो हमारी ए, मतलब ग्रेविटी के अकॉर्डिंग वेट में परिवर्तन होता रहता है, लेकिन मास में कोई भी परिवर्तन नहीं होता। इसकी यूनिट हमने बताया ऊपर लिखी भी डेफिनेशन में न्यूटन होती है, जबकि इस, इसकी यूनिट क्या होती है, मास की यूनिट किलोग्राम होती है। अब जो हमारा वेट होता है उसमें गति भी पैदा करता है। जब गति पैदा करता है तो डायरेक्शन भी होगी, जब डायरेक्शन होगी तो हमारा जो वेट है वह कौन सी क्वांटिटी होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है। याद रखें वेट हमारी कौन सी होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है। और यह क्या करता है, मोशन या गति जिसे बोल सकते हैं, वह पैदा करता है वेट, जबकि ये हमारा मास क्या करता है, उसको रजिस्ट करता है। तो ये छोटी छोटी बातें हमें याद रखना है। आगे मैं इसके बेसिक पॉइंट जो डिफरेंस होते हैं वह लिख के मैं दिखा देता हूं, जिससे आप उसको नोट भी कर सकें अच्छे से। अब जो मैंने पॉइंट ऊपर समझाया वही यहाँ पर लिख दिए मैंने। जैसे कि लिखा it is the quantity of matter containing in the body. Mass क्या है, किसी पदार्थ की मात्रा है जो इस, जो बॉडी के अंदर जितनी आ सकती है, वही क्या है, मास है। यहाँ पर लिखा it is the force with which the body is attracted toward the centre of gravity. मतलब जो भी हमारा मास है फिर सेंटर ऑफ ग्रेविटी के कारण, जो भी हमारी ग्रेविटी के कारण जितना अट्रैक्ट होता है, तो उस ग्रेविटी का जो हम मास में मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर जो भी वैल्यू आएगी वही क्या होगा, हमारा वेट होगा। ये क्या स्केलर क्वांटिटी है, जबकि वेट हमारा मोशन पैदा करता है, गति पैदा करता है, तो उसकी दिशा भी होती है, इसलिए क्या वेक्टर क्वांटिटी है। ये क्या होता है, जो मास है, जैसे मैंने कंटेनर का एक एग्जांपल देके दिखाया कि बॉडी के अकॉर्डिंग तय होता है, तो कोई भी बॉडी जहां पर रखी हुई है उसमें हमेशा मास उतना ही होगा, तो ये क्या होता है, कांस्टेंट रहता है सभी प्लेसों पर। जबकि हमारा प्लेस टू प्लेस हमारा वेट वेरी होता है क्योंकि इसकी ग्रेविटी में परिवर्तन होता है। अब नेक्स्ट पॉइंट है उनको भी समझ लेते हैं।
अब यहाँ पर देख रहे हो ये क्या, जैसे मैंने बता चुके थे कि रेजिस्ट करता है किसी भी मोशन को, किसी भी बॉडी को, जब वो मोशन में होती है रोकता है, रोकने का प्रयास करता है, ठीक है। जबकि हमारी जो वेट होता है वह हमेशा मोशन पैदा करता है, किसी दूसरी बॉडी में गति पैदा करता है। ऐसा यूनिट केजी होती है मास की, जबकि यूनिट हमारी जो हमारी यूनिट होती है किसकी, ए, हमारे वेट की, वह ऐसा यूनिट होती है न्यूटन। तो ये छोटे छोटे बेसिक डिफरेंस है, कई बार पूछ लिए जाते हैं, इन सबको आप थोड़ा सा एक बार पढ़ लें, याद हो जाएंगे आसानी से, ठीक है। जैसा मैंने समझाने की कोशिश की, यदि आपको समझ में आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, जिससे कि इसी तरह के जो वीडियो मैं अपलोड करता रहता हूं वह आपके पास पहुंच सकें। Thank you friends.